So yes welcome to electrical department. Tata steel company की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है फॉर 2024। देखो ये ऑफिशियल अपडेट है, इनकी वेबसाइट पर भी देखने को मिल जाएगा। इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। कंपनी सीटीसी प्रोवाइड कर रही है 52,000 पर मंथ, यानी 5.77 लैक्स पर एनम का सीटीसी देखने को मिल जाएगा। एसोसिएट इंजीनियर की पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें डिप्लोमा बीटेक के स्टूडेंट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। प्राइवेट कंपनी है तो कोई भी अप्लाई फीस नहीं है, रिटन टेस्ट के माध्यम से सिलेक्शन होगा। पर देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट पहले बता देते हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। सबसे पहले सबसे important diploma and BTech relevant field के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे और इसमें अप्लाई करने के लिए मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है। तो अगर आप इन क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं तो वीडियो को कंटिन्यू करिएगा, नहीं तो आप वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं। अगर आप वीडियो को छोड़कर जा रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ये वैकेंसी उन स्टूडेंट तक पहुंच सके जो इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं और इंटरेस्टेड भी हैं। तो चलिए अब चलते हैं वैकेंसी के मेन नोटिफिकेशन पर। यहाँ पर देख सकते हैं टाटा स्टील के ऑफिशियल वेबसाइट से इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिए हैं और ये नोटिफिकेशन आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वैकेंसी निकाली गई है टाटा स्टील की तरफ से। पोस्ट की बात कर लेते हैं, एसोसिएट इंजीनियर की पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है और बिल्कुल परमानेंट वैकेंसी यहाँ पर देख सकते हैं, permanent role Tata steel limited, यानी कि जो आपका इसमें जॉब लोकेशन होगा वो ओडिशा में जॉब लोकेशन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं इस वैकेंसी का एडवर्टाइजमेंट नंबर भी दिया गया है। मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो इसमें आपके पास अगर थ्री ईयर का डिप्लोमा है, कौन कौन से ब्रांच में, metallurgy, electrical, electronics, instrumentation engineering, तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। या फिर आपके पास डिप्लोमा होल्डर हैं आप RD Tata technical education centre से, तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। जो कैंडिडेट यहाँ पर पार्ट टाइम डिप्लोमा कंप्लीट किए हैं या फिर डिस्टेंस लर्निंग है उनका, वो इसमें एलिजिबल नहीं है। मैंडेटरी एक्सपीरियंस, देखिए यहाँ पर जो एक्सपीरियंस की वैकेंसी निकाली गई है, इससे जो फ्रेशर कैंडिडेट है यहाँ पर कुछ सीख सकते हैं कि किसी भी प्राइवेट कंपनी में अगर आप तीन साल वर्क करते हैं, मान लीजिए यहाँ पर टाटा स्टील के लिए है किसी भी वैकेंसी कंपनी में, तो आप इस प्रकार की वैकेंसी के लिए एलिजिबल होंगे और यहाँ पर कंपटीशन बहुत कम होगा, क्योंकि चूँकि ये वैकेंसी जो है एक्सपीरियंस वालों के लिए है तो इसमें ज़्यादातर कैंडिडेट क्या होंगे, अप्लाई नहीं कर पाएंगे, फ्रेशर कैंडिडेट तो अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो ज़्यादा कंपटीशन नहीं होगा और इसमें सेलेक्ट होने का चांस ज़्यादा होगा। एक्सपीरियंस की बात करें तो मिनिमम थ्री ईयर का रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी स्टील प्लांट में अगर आपके पास है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा अप्रेंटिसशिप पीरियड आपको इसमें काउंट नहीं किया जाएगा, थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। वन ईयर अप्रेंटिसशिप को एक्सपीरियंस में काउंट नहीं करेंगे और जो आपका ये एक्सपीरियंस होना चाहिए एक फरवरी 2024 के पहले का होना चाहिए। मार्क्स की बात कर लेते हैं, आपके पास डिप्लोमा में जनरल कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर 55% मार्क्स होने चाहिए और एस सी एस टी कैंडिडेट के लिए 50% मार्क्स होने चाहिए। एज क्राइटेरिया की बात करें तो उनका एज जो है एक एक फरवरी तो उन्नीस सौ बानवे से एक फरवरी 2006 के बीच का होना चाहिए जनरल कैंडिडेट के लिए, और S C S T candidate के लिए एक फरवरी उन्नीस से एक फरवरी 2006 के बीच का आपका डेट ऑफ बर्थ जो है वो होना चाहिए। सैलरी की बात कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छा सैलरी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं इसमें आपका जो बेसिक पे होगा सत्रह हज़ार पाँच सौ तीस रुपये होगा, लेकिन इसमें सभी प्रकार के अलाउंस मिला देंगे तो आपका जो सीटीसी बन जाएगा five point seven seven L P A का सीटीसी देखने को मिल जाएगा और कंपनी की तरफ से सारे फैसिलिटी सारे बेनिफिट आपको देखने को मिल जाएंगे। इसमें देखिए बिल्कुल क्लियर लिखा गया है, अगर आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस या उससे ज़्यादा यहाँ पर दिया गया है, चार साल से अधिक एक्सपीरियंस है तो आपको कुछ एडिशनली मतलब कि अलग से उसमें सैलरी प्रोवाइड किया जाएगा। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस का। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें रिटन टेस्ट और इंटरव्यू के माध्यम से इसमें सिलेक्शन होगा और सभी स्टेज जो होगा एलिमिनेशन होगा, यानी कि किसी भी स्टेज में अगर आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो वहीं से आपको मतलब टर्मिनेट कर दिया जाएगा। की बात करें तो जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनके क्वालिफिकेशन और उनके सूटेबिलिटी के आधार पर, उनके नॉलेज के आधार पर उनको किसी भी टाटा के ग्रुप के किसी भी कंपनी में उनका पोस्टिंग हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं the selected candidate may be placed and transfer or any location, मतलब कि जॉब लोकेशन उड़ीसा ही नहीं होगा, रिक्वायरमेंट के अनुसार आपको कहीं भी ट्रांसफर किया जा सकता है। How to apply, apply करने की कोई कोई फीस नहीं है और यहाँ पर लिंक दिया गया है, इस लिंक को हम डायरेक्ट अपने डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ पर से आप क्लिक करके अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई करने की जो अंतिम तिथि है वो उनतीस फरवरी 2024 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और डेट ऑफ रिटन टेस्ट, यहाँ पर ये भी लिंक दिया गया है, इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आपको रिटन टेस्ट के लिए यहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा कि कब इसका रिटन टेस्ट कंडक्ट कराया जाएगा। बाकी यहाँ पर डिस्क्लेमर दिया गया है, यानी कि ये प्राइवेट कंपनी है, अगर टाटा के नाम पर कोई भी कंपनी या कोई भी कॉल्स आता है, ईमेल्स आते हैं कि आप पैसे पे करिए, तो आपको पे नहीं करना है, क्योंकि टाटा स्टील या फिर टाटा ग्रुप या फिर कोई भी प्राइवेट कंपनी होगा कभी भी कोई चार्ज नहीं पे कर सकती है, नहीं पे करती है, क्योंकि प्राइवेट कंपनी है, गवर्नमेंट जो Jobs होते हैं उसमें अप्लाई फीस लगता है, प्राइवेट में नहीं लगता है। तो ये आज की इस वीडियो का यही अपडेट है कि टाटा स्टील में एसोसिएट इंजीनियर की पोस्ट पर वैकेंसी आई है। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, लिंक दिया गया है, अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। इस प्रकार की वैकेंसी का अपडेट हम टेलीग्राम पर प्रोवाइड कर देते हैं। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you, bye.